दोस्तो हम लोग अपने फॉन को यूनिक दिखाने के लिए ना जाने कौन-कौन सा अप्रिकेünü जेए फॉन में रखते हैं तो अगर आप भी अपने फॉन को सबसे हट कर यूनिक दिखाना चाते हैं तो आज का यह पूरा वीडियो आप के लिए है इस वीडियो को देखने के बाद आप भी अपने फॉन को अपने दोस्तों के साथ यूनिक दिखा पाईएगा तो यह कौन सा ट्रीक है फॉन में कैसे काम करता है जानने के लिए आपको क्या करना होगा मेरे वीडियो को नीचे से लाइक करना होगा और उसके बगल में एक share का option है जिस पे टेस करके इसे अपने दोस्तों के पास आपको Facebook या WhatsApp पे share करना होगा जिससे आपका फ्रेंड लोग देखेगा और ओभी इस ट्रीक को अपने फॉन में यूज करके अपने फॉन को यूनिक दिखा पाईगा अब फ्रेंड बात करते हैं कि आप जो अपने फॉन को यूनिक जो है कैसे दिखाएगा तो उसके लिए हमें अपने फॉन में एक application को इस्टॉल करना पड़ता है तो वीडियो में अगर बने से पहले मैं चाहता हूँ कि आप सभी लोग के तरफ से कुछ कमेंट भी आए तो वीडियो में नीचे जाना है और एड़ पॉब्ली कमेंट में टॉसक्राइब करना है अब चलते हैं अपने फॉन के डिस्प्ले पे और आपको बताते हैं कि आप अपने फॉन में उस ऐप को कैसे डाले इगा उसका शेडिंग गाला का 這ब चलते हैं और छब्लीड पर चलते हैं 4.7 का जो कि काफी अच्छा है और 10 लाक से उपर इसका डाउन्लोड है जब इसको इसको इस्ट्रॉल करने कवाद ओपन की जएगा तो इस तरह से यह एप आपके सामने ओपन जो हो जाएगा आप से पूछेगा कि रिकोमेंडर चाहता है या करेंट चाहता है ठीक है तो आप आपके सामने आपका फोन का डिस्प्लेइ चेंज हो जाएगा आपके सामने ऐक नया लंचर होड़िए यहां पे खुल कर आ जाएगा तो यहां पर बोलगा कि home screen एप करने के लिए system launcher पर बढ़ लें इप थी कर देंगे जब्यक्त है तो यहांपे Folk Chuck बोलटवर पर देंगे जह शही टीक करेंगे है चेंज home screen का option हैगा अब देखेज यहां पर हमारे सामने देख सकते हमारे iPhone का यहां पर पूरा जोए एप जोए चैंज हो चुँका है और देख सकते है हमारे समने एक नया इंटर्फेस्था हिए आपके सामने इस तरह से आजएगा इंटरेयनिंट वाला कॉन सा एप है इस तरह से आजएगा और फोटोग्राफिक का कौन सा अप है पहले आपको खुजने में परिसानी होता ता लेखिन यहाँ पे आप खुजने में अब लेखिन यहाँ पर फढ़िशनी नहीं होगा आप जब है सारे को यहांपे छाट सकते और सारर को बारि आरीवारी से जो है आप यहांसे ओपन कर सकते तो इस तरह से नया Toyfa आAP के सापदो नए खुलकर चला था desirable का मादम से यह फोख लए बाद ही इस तरह का इंटर पेस्स आपके er का बदलेगा तो काफी इंटेस्टिंग है यहां पे थी लेन का उप्शन नहीं उस पर टस्क रिक्ट करके आप इसके बैग्राउंड को आइकन पाक को यहां पर अप्शन बदल सकते पहले यह बदला है और यहां पे हम कोई भी यूज करना चाहिए तो यहां पे कर सकते अप् इस तरह से यह application जो है काम करता यह देखिए तो देख सकते हैं यहाँ पर इतना बड़ाबर application आ गया फिर से हम टश करेंगे इसको जो है छोटा करेंगे तो काफी इंट्रेस्टिंग है आप इस application का जो है यूज कर सकते हैं तो दोस्तों इस तरह से आज किस वीडियो में आपने फॉन को यूणिक जो है कैसे दिखाएंगे तो आई होब कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक